हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। और दोस्तों ये लास्ट वीडियो होगा डे, डे का, ठीक है, तीन चार वीडियो अपलोड हो चुके हैं, डेफिनेटली आप इन स्टॉक्स को भी रेडा में रख सकते हो। सभी वीडियोस के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, तो आप डेफिनेटली इनको चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों टाइटल और थंबनेल से आपको पता चल गया होगा, ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक warning है भैया, इस Pharma Stock से डेफिनेटली निकल जाओ। रिटेल के लिए, रिटेल इन्वेस्टर के लिए एक अलर्ट है, ठीक है भाई, अलर्ट हो जाओ। क्या बात कर रहा हूँ, किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ, ये स्टॉक खुद मैंने बाय कर रखा, आपको भी मैंने सजेस्ट किया था, तब ये सजेस्ट किया था जब ये स्टॉक काफ़ी पेनी स्टॉक था, मतलब उन्नीस रुपये का इस पर ट्रेड कर रहा था और आज की रेट में ऑलमोस्ट पैसा हमारा डबल होने वाला है, ठीक है। और अब स्टॉक में लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आई है, अभी दिसंबर एंडेड का share holding pattern, share holding pattern reveal हुआ है स्टॉक का। अगर आप सोच रहे हो कि मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ तो भाई वीडियो को अंत तक देख लेना और लाइक करने में कंजूसी मत करना और शेयर कर दोगे डेफिनेटली तो आपको संडे को क्लास होने वाली है, उसमें आपको पार्टिसिपेशन का लिंक मिल जाएगा, तो शेयर कर दो। बाकी आपके जो भी सुझाव है, कमेंट है, कमेंट करें, दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी लोग कमेंट करते हैं डेफिनेटली उनके नाम हमें याद रहते हैं, फ्यूचर में हमारी ग्रोथ के साथ आपकी भी ग्रोथ तय है। और साथ में दोस्तों एक काम और करो, जो भी आपका सुझाव है और आपके जो स्टॉक्स है जिनमें आप फंसे पड़े हो, आप नीचे कमेंट कर सकते हो। अगर उनके ऊपर मुझे स्टॉक अच्छा लगेगा, मतलब बेसिकली, ठीक है, मुझे अच्छा लगेगा स्टॉक, तो मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। जैसे बहुत लोग वोडा आइडिया के ऊपर बोलने में लगे बार बार, ठीक है, वो स्टॉक को मैं अभी नज़रों में रख रहा हूँ, ठीक है, ऑब्जर्वेशन में रख रहा हूँ कि उसका प्राइस एक्शन मूवमेंट कैसा होता है। जैसे ही वो पकड़ में आएगा आपके साथ अपडेट कर दूंगा उसका भी लेटेस्ट चार्ट व्यू और उसका नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या ना रह सकता है स्टॉक का। तो आप डेफिनेटली अपना भी जो भी आपका स्टॉक है नीचे कमेंट कर सकते हो। मैं हर किसी के कमेंट पढ़ता हूँ और जो भी कमेंट आप करते हो मैं गूगल में सर्च मारता हूँ कि उसके बारे में क्या चल रहा है, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ कमेंट कर दो, कम से कम मेरे वो नज़रों में रहेगा, व्यू में रहेगा, ठीक है भाई। कमेंट नहीं करोगे तो फिर समझ लो फिर कौन देखेगा, समझ रहे हो ना। देख सकते हो जिस फार्मा, Pharma Stock की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम विविड मैड लैब है, ठीक है। इस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, लगातार स्टॉक अपर सर्किट में जा रहा है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट दोस्तों आप देख सकते हो एक महीने के अंदर स्टॉक ने ऑलमोस्ट एटी परसेंट की रिटर्न दे चुका है, ठीक है। आप देख सकते हो एटी परसेंट से ज़्यादा बोलते हैं, सौ, सौ परसेंट की रिटर्न दे चुका है और सौ परसेंट में से अस्सी परसेंट की रिटर्न हमने भी गेन करी है। आपको दिखाता हूँ, मैंने खुद स्टॉक उन्नीस रुपये के लेवल्स में बाई किया था, आपको रिकमेंड सजेस्ट भी किया था वीडियो के माध्यम से। लगातार आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो। लेकिन दोस्तों स्टॉक में अब एक ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है कि भैया मालिक ही, मालिक जो होते हैं ना, प्रमोटर्स के, प्रमोटर्स जो होते हैं जो स्टॉक को चलाते हैं भैया, वो ही स्टॉक से एग्जिट मार रहे हैं, तो भैया हम क्यों स्टॉक में रहे। स्टॉक में देखो दोस्तों इतनी अच्छी मूव आ गई और अच्छी खासी आई थिंक न्यूज़ भी थी स्टॉक में। हाँ, इसमें स्टॉक में भी कोई न्यूज़ नहीं है आई थिंक, ठीक है, लेकिन स्टॉक इतना अच्छा भाग चुका है।
राइट। और तब भी जो उसके मालिक है वो अपनी प्रमोटर होल्डिंग बेच क्यों रहे हैं, सोचने वाली बात है ना। इसलिए कह रहा हूँ भाई अब आपको यहाँ पर फंसाया जा रहा है और फंसने फंसाने का काम होने वाला है। तो आपके पास जो भी माल है आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया है या शॉर्ट टर्म के लिए बाई किया है, मंडे को खुलते ही एग्जिट मार देना, ठीक है। अगर ये स्टॉक आपका पचास रुपये चले जाए तो सो रोना मत, क्योंकि ये जाएगा, ठीक है। लालच ऐसे दिया जाता है, लालच आपको तब दिया जाता है जब स्टॉक ऊपर जा रहा होता है, धीरे धीरे करके ये पचास रुपये भी जाएगा, ठीक है, पॉसिबल है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, या तो मंडे को मार्केट खुलते एग्जिट मार दो, या फिर थोड़ा मंडे को बेच दो, थोड़ा मंगल को बेच दो, ऐसे कर करके आप बेच सकते हो, ठीक है। क्योंकि आपको रीज़न दिखाता हूँ स्टॉक नीचे क्यों गिरेगा, ठीक है भाई। तो देख लो आप भी देख लो कि स्टॉक मेरे पास है या नहीं है। देख सकते हो दोस्तों ये रहा स्टॉक, मैंने खुद उन्नीस रुपये के लेवल में बाई किया था, अस्सी परसेंट का रिटर्न आ रहा है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो जो रिटर्न आपको मैंने दिखाई थी उसके ऑलमोस्ट मतलब जहाँ जिस प्राइस से उसने बॉटम आउट किया था हमने आपको वहीं ये रिकमेंड किया था, मतलब अच्छी रिटर्न स्टॉक ने दे दी हमें दो या तीन महीने के अंदर। अब तो डेफिनेटली profit बुकिंग बनती है और मैं इस न्यूज़ के बाद तो मैं भैया डेफिनेटली profit बुकिंग करूँगा। पहले तो मैं सोच रहा था कि स्टॉक को मैं सौ रुपये सौ रुपये के लेवल्स तक होल्ड करूँगा, लेकिन भैया जब ये न्यूज़ आउट हो गई तो कोई सेंस नहीं बनता। आप खुद देख लो एक बार। तो आप देख सकते हो स्क्रीन में इक्कीस अप्रैल की अनाउंसमेंट की थी, इक्कीस अप्रैल की, ठीक है, इक्कीस अप्रैल की अनाउंसमेंट थी। और इक्कीस अप्रैल में क्या लिखा हुआ आप देख सकते हो, आ, इन्होंने शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील किया है मार्च एंड का। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपको मैं दिखा देता हूँ उसके अंदर क्या निकल के आता है, आप खुद देख लो, आप समझदार व्यक्ति हो। बहुत सारे लोग दोस्तों गलती क्या करते हैं, वो सिर्फ ना प्राइस की चाल को देखते हैं कि प्राइस ऊपर जा रहा है बस स्टॉक में अच्छा हो रहा होगा। नहीं, आपको उसके बैक एंड में क्या चल रहा है, बैक एंड मतलब उसके profit और बुक्स में क्या चल रहा है उसको भी देखना होता है, ठीक है भाई। तो प्राइस तो हमें कह रहा है कि बाय करो, लेकिन भैया बैक एंड में तो भैया बहुत बड़ा घपला चल रहा है, उसको तो पकड़ो आप, उसको कौन पकड़ेगा। और दोस्तों आप देख सकते हो बैक एंड मतलब इसके profit एंड loss में शेयर होल्डिंग पैटर्न में बहुत गजब के गेम प्लान चल रहा है। आप देख सकते हो सितंबर में बत्तीस पॉइंट सेवन नाइन परसेंट के आसपास की होल्डिंग थी, thirty two point seven nine percent के आसपास थी दिसंबर में, और मार्च आते आते ट्वेंटी एट परसेंट की होल्डिंग रह गई, मतलब ऑलमोस्ट चार साढ़े चार परसेंट का माल बेच दिया प्रमोटर्स ने। अब दोस्तों सोचो ये इन्होंने अपना माल क्यों बेचा होगा, सोचने वाली बात है ना, सोचो ज़रा। और ये माल ख़रीदा आपके पब्लिक ने, ठीक है। इसलिए कह रहा हूँ भाई ये स्टॉक अगर आपका तीस रुपये अभी चल रहा है, चौंतीस पैंतीस रुपये के आसपास, छत्तीस रुपये के आसपास आई थिंक है ना, तो अगर स्टॉक पचास रुपये जाता है तो भाई लालच मत करना, स्टॉक को बाय नहीं करना है अब, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको अब बोल रहे हैं स्टॉक को बाय करो बाय करो, बाय मत करना, फंसना नहीं है, ठीक है। जब बाय करना था तब बाय किया, अब स्टॉक में एग्जिट करने का टाइम है, जब मालिक ही एग्जिट कर रहे हैं तो भैया आप क्यों बाय कर रहे हो। स्टॉक में आपको डेफिनेटली मूव मिलेगी ऊपर की तरफ, ठीक है। चालीस पैंतालीस रुपये जाएगा, एग्जिट मार देना मंडे को ही, एग्जिट मार देना मंडे को खुलते ही सेवेंटी परसेंट के आसपास माल चेप देना, मतलब बेच देना आप, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो फोर्टी फोर परसेंट के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है, मतलब इसमें से आप बोल सकते हो चौदह और पंद्रह परसेंट के आसपास तो इनका माल प्लेज हो रखा है प्रमोटर होल्डिंग का, मात्र फोर्टी परसेंट की होल्डिंग रहती है जो जेन्युइन है इस स्टॉक में, ठीक है। तो बात को समझो, जो चाल हमने पकड़नी थी वो पकड़ ली इस स्टॉक्स में। आपको आप सोच रहे होंगे सर ये स्टॉक मैंने आपको क्यों दिया था। दोस्तों देखिए, मैंने आपको एक बात बोल रखी है, मैं बेसिकली एक प्रकार का बोल सकते हो ट्रेडिंग भी करता हूँ, तो मेरा जो दिमाग है इन्वेस्टिंग तो करता ही करता हूँ, साथ में ट्रेडिंग का दिमाग भी है। तो मुझे पता रहता है कि कहाँ स्टॉक में प्राइस का में सस्ता मिल रहा है, कहाँ महंगा मिल रहा है, चार्ट को देख के, ठीक है। चार्ट को देख के मुझे समझ आ गया था स्टॉक काफ़ी सस्ते में मिल रहा है। और स्टॉक्स में आपको पता है जैसे फार्मा सेक्टर का आपका वो चल रहा था, हवा चल रही थी, तो हवा में ये गधे घोड़े भी भागते हैं, मैंने बहुत बार बोला है, ठीक है। आपका सिप्ला, आपका सिप्ला जैसा स्टॉक जो बड़े स्टॉक्स है वो मात्र आपको तीस पैंतीस परसेंट की रिटर्न दे रहे हैं, जिस प्राइस में मैंने आपको रिकमेंड किया था। लेकिन ये जो गधे घोड़े हैं ये आपको अस्सी अस्सी परसेंट नब्बे नब्बे परसेंट की रिटर्न दे रहे हैं, इसलिए मैंने आपको रिकमेंड किया था। बात को समझो, ठीक है भाई। तो डेफिनेटली भाई अगर आपने स्टॉक को होल्ड कर रखा है विविट मैट लैब को, तो डेफिनेटली स्टॉक से एग्जिट करो। स्टॉक में अब मेरे हिसाब से कोई फ्यूचर नहीं है, ये स्टॉक डेफिनेटली आपका नीचे ही आएगा फ्यूचर में, ठीक है। फ्यूचर का मतलब ये नहीं कि कल ही नीचे आ जाएगा, नहीं, कम से कम दो से पाँच साल तक नीचे नीचे आएगा, ठीक है। मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकता हूँ, पास में मैंने गलतियाँ करी है इसलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है भाई। देखिए मैंने आपको बतला दिया है, ठीक है। ये जो सीरोलिक पैटर्न है ये भी एक पैरामीटर है आपका इन्वेस्टिंग करने का। तो हमारा एक पैरामीटर फेल हो चुका है, ठीक है, जो हमें बता रहा है कि स्टॉक अच्छा नहीं लग रहा है अब। और साथ में सेकंड पैरामीटर होता है कंपनी के profit एंड loss. अगर कंपनी लगातार profit दे रही है, ठीक है, कब profit देने का मतलब ये नहीं कि कंपनी रेगुलर profit दे रही है, अगर कंपनी loss भी दे रही है चलेगा, लेकिन अगर आपको वो, ठीक है, वो अगर loss भी दे रही है चलेगा, लेकिन अगर कंपनी के ना पास में अच्छा परफॉर्मेंस किया, जैसे एग्जाम्पल तौर पर मैंने आपको बताया ना, एक स्ट्रैटेजी होती है, हर स्टॉक का गिरने का तरीका होता है वो रिट्रेसमेंट लेता है। कोई अगर स्टॉक ऊपर जा रहा है तो वो रिट्रेसमेंट पक्का लेगा, वो रुकेगा। ऐसे ही होता है जो कोई स्टॉक डाउन ट्रेंड में होता है वो भी क्या करेगा, एक बार नीचे गिरेगा, नीचे गिरने के बाद वो थोड़ा ऊपर जाता है, रिट्रेसमेंट लेता है, कम से कम पचास से सौ परसेंट रिटर्न दिखाता है, ठीक है, उसके बाद वो दोबारा नीचे की तरफ आता है। तो ये स्टॉक भी दोस्तों देख सकते हो, इसका चार्ट दिखाता हूँ मैं आपको ऑल टाइम, तो आप खुद देखना कि स्टॉक में क्या चल रहा है। मैं आपको ऑल टाइम चार्ट दिखाता हूँ। यहाँ पर ये मैक्स चार्ट मैंने खोला हुआ है, ठीक है। अगर मैक्स चार्ट आप देखते हो, यहाँ गूगल खोलता हूँ, सकते हो मैंने इसका मैक्स चार्ट खोला हुआ है गूगल में। अब आप खुद देखिए, इसको बोलते हैं डाउन ट्रेंड, किसको बोला जाता है। तो सर देखिए ये स्टॉक लगातार यहाँ से तो ऊपर जा रहा है, ठीक है, अच्छा ऊपर ट्रेंड है, लेकिन दोस्तों देखिए ये स्टॉक नीचे नीचे गिरा, ठीक है। अब नीचे गिरने के बाद दोस्तों ये छोटे छोटे जो रिट्रेसमेंट आते हैं देख सकते हो, ये रहे, ये जो रिट्रेसमेंट है ऑलमोस्ट ये रिट्रेसमेंट आप बोल सकते हो बीस तीस परसेंट के होंगे। फिर स्टॉक ने डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया, ये देख सकते हो ये रहा बॉटम का फॉर्मेशन। और दोस्तों देखिए स्टॉक का रजिस्टेंस एरिया भी इधर, अगर आप ये देख सकते हो ये रजिस्टेंस एरिया है पूरा का पूरा, ये पूरा तीन आप देखते हो एक दो तीन, ये पूरा रजिस्टेंस एरिया है। डेफिनेटली यहाँ जाके ये गिरेगा। अब ये जो लोएस्ट का चेक कर लो कितना है, ये है सैंतीस रुपये, भाई सैंतीस रुपये के आसपास इसका लास्ट है। बस भैया मंडे तक इसकी लास्ट रैली है, इसके बाद ही स्टॉक गिरने वाला है। ये पैंतीस सैंतीस रुपये चालीस रुपये तक जाएगा, उसको टच टेस्ट करने के बाद ये नीचे गिरने वाला, अपने औकात में दोबारा नीचे आने वाला है। क्यों आने वाला है उसका रीज़न मैंने आपको जेन्युइन रीज़न बता दिया है, क्योंकि भैया मालिक प्रमोटर्स अपना माल बेच रहे हैं। अगर वो अपना माल बेच रहे हैं, अपना हाथ खींच रहे हैं, तो भैया आपको भी अपना हाथ खींचना चाहिए। इसलिए कह रहा हूँ भाई इस स्टॉक से एग्जिट कर देना। अगर आपने मेरे वीडियो देख के इन्वेस्टमेंट करी है तो इस स्टॉक से एग्जिट कर देना, ठीक है भाई, मैं नहीं चाहता आपका पैसा का एक रुपये का loss हो। बाद में बोला विवेक सर ने अपडेट नहीं किया। ठीक है, Telegram Twitter में फॉलो कर लो। और एक और चीज़ बोल देना चाहता हूँ, अगर वीडियो अंत तक देख लिया, बहुत लोगों ने विकास मल्टीकॉर्प को बाय कर करके रखा हुआ है, जाके उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक कर लेना, उसमें फोर्टी परसेंट के आसपास, फोर्टीन परसेंट के आसपास माल मालिकों ने दोबारा पब्लिक को चेप दिया है और दोबारा वो स्टॉक ऊपर जाएगा थोड़ा सा, फिर नीचे गिर जाएगा। इसलिए कहता हूँ टेक्निकल सीखो थोड़ा बहुत, साथ में फंडामेंटल ऐड किया करो। ठीक है भाई, चलो बाय बाय। आशा करता हूँ आपने पूरा वीडियो देखा है, पूरा वीडियो देखा है तो नीचे कमेंट कर देना आपने देखा है, ताकि आपको हम कुछ अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट या थोड़ा गेन दे सके। ठीक है भाई, चलो बाय बाय।